वैशाख मास की पूर्णिमा हिंदू तथा बौद्ध धर्म के लिए बहुत महत्व रखता है, क्योंकि इसी दिन भगवान बुद्ध का जन्म हुआ और इसी दिन उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। गौतम बुद्ध के जीवन के कई पहलू हैं, परंतु सबसे महत्वपूर्ण है उनका गौतम से बुद्ध बनना। बुद्ध उनका नाम नहीं था, उनका नाम था सिद्धार्थ गौतम। जब उनकी बुद्धि सामान्य से ऊपर उठ गई तो उन्हें गौतम बुद्ध कहा जाने लगा। वे एक राजकुमार थे। उनका हृदय बचपन से ही करुणा भरा था। चूँकि एक योगी की भविष्यवाणी थी कि वे एक महान सम्राट या एक संन्यासी बनेंगे, तो उनके पिता ने वो हर चीज़ से उनको दूर किया जो उन्हें सन्यास की ओर ले जाए। सबसे सुंदर स्त्री से उनका विवाह कराया, परंतु ये सारी लुभावनी चीज़ें उन्हें ज़्यादा समय तक बांध नहीं सकी। एक दिन नगर भ्रमण करते समय एक बीमार व्यक्ति, एक बूढ़ा और एक मृत व्यक्ति को देखकर उनका हृदय उन्हें झंकोर कर वहाँ पहुँचा दिया जिसके लिए उनका जन्म हुआ था। नियति ने अपना कार्य कर दिया था। भगवान बुद्ध अपने एक साल के बेटे और सुंदर कोमल पत्नी, राजपाट सब छोड़कर चल पड़े सत्य की खोज में। बिंबिसार, उदक, आलार एवं कालाम ना, नामक संख्यापदेशकों से मिलकर वे उरुबेला की रमणीय वनस्थली में जा पहुँचे। वहाँ उन्हें कौंडिल्य आदि पांच साधक मिले। उन्होंने ज्ञान प्राप्ति के लिए घोर साधना प्रारंभ कर दी, किंतु उसमें असफल होने पर वे गया के निकट एक पीपल के वृक्ष के नीचे आसन लगाकर बैठ गए और निश्चय कर लिया कि भले ही प्राण निकल जाए, मैं तब तक समाधिस्थ रहूँगा जब तक ज्ञान न प्राप्त कर लूँ। निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे वैशाख पूर्णिमा के दिन उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। जिस वृक्ष के नीचे उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ वह आज भी बोधि वृक्ष के नाम से विख्यात है। बोध गया से चलकर वे सारनाथ पहुँचे तथा वहाँ अपने पूर्व काल के पांच साथियों को उपदेश देकर अपना शिष्य बनाया। महात्मा बुद्ध ने इन दो अतियों से सदैव बचने को कहा। काम सुखों में अधिक लिप्त होना तथा शरीर से कठोर साधना करना, इन्हें छोड़कर मध्यम मार्ग का पालन करना चाहिए। यह उपदेश इनका धर्म चक्र प्रवर्तन के रूप में पहला उपदेश था। हमें महात्मा बुद्ध के मार्ग पर चलकर अपने जीवन को सार्थक बनाना चाहिए।